नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, अस्वस्थ होने के कारण आप सभी को लेटेस्ट अपडेट देने में असमर्थ हो गया था, इसलिए क्षमा चाहता हूँ। शिक्षकों के लिए स्थानांतरण पदस्थापन को रिपोर्ट सौंपने की कमेटी की जो है पूरी तैयारी अब हो गई है। शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन के मामले में गठित कमेटी ने अभी अपनी रिपोर्ट शिक्षा विभाग को नहीं सौंपी है। माना जा रहा है कि कमेटी जल्द ही अपनी रिपोर्ट शिक्षा विभाग को सौंप देगी, यानी कि रिपोर्ट जो है वो तैयार कर लिया गया है, बस अब शिक्षा विभाग को सौंपना है। आजकल दो दिन में सौंप ही दिया जाएगा। जहाँ तक हमें लगता है कमेटी को शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन के साथ ही अनुकंपा नियुक्ति, स्कूल टाइमिंग एवं बिहार शिक्षा सेवा के प्रशासनिक उपसंवर्ग के पुनर्गठन के मामले में भी अपनी रिपोर्ट सौंपनी है। अब यहाँ पर स्कूल का टाइमिंग का भी कुछ पता आप लोगों को चल जाएगा, अवकाश के बारे में भी कुछ ना कुछ ज़रूर इस रिपोर्ट में आएगा। सबसे महत्वपूर्ण है जो विशिष्ट शिक्षक बनने जा रहे हैं बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक, उनका पदस्थापन करना है, वो देखना बहुत ज़रूरी है। स्थानांतरण किसके लिए अभी है, किसके लिए नहीं है, इस रिपोर्ट में सब कुछ तय हो जाएगा। चाहे वो पहले वाले हमारे शिक्षक हों, चाहे वो B P S C T R E one या टी आर ई टू वाले हों, चाहे वो नियोजित शिक्षक हों, विशिष्ट शिक्षक हों, किसके लिए क्या है स्थानांतरण को लेकर के सब कुछ क्लियर हो जाएगा। कमेटी के अध्यक्ष शिक्षा विभाग के सचिव हैं, प्राथमिक शिक्षा निदेशक, माध्यमिक शिक्षा निदेशक तथा बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक इसके सदस्य हैं। ये बात तो आप सभी को पहले से ही मालूम है। कमेटी की रिपोर्ट का ड्राफ्ट जो है वो पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है, बस अब देना है और जैसे ही दिया जाएगा उसके बाद देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी इस पर क्या करते हैं। लेकिन हमें जहाँ तक लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री जी भी इस पर पूरी सहमति जताएंगे। बहुत दिन हो गया है नियोजित शिक्षक जहाँ पर जो पदस्थापित हुए उसके बाद कभी वो स्थानांतरित नहीं हो पाए, उनका स्थानांतरण नहीं हुआ, तो स्वाभाविक है माननीय मुख्यमंत्री जी विशिष्ट शिक्षकों के लिए विशेष करके जिनको बहुत दिन हो गया है उनको स्थानांतरण की आवश्यकता है, जरूर ध्यान देंगे। साथ में टी आर ई वन और टी आर ई टू के जो भी साथी हमारे अभी रैंडमाइजेशन के तरीके से इधर उधर चले गए हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ जरूर इस रिपोर्ट में होगा। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन जरूर दबाइएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट मैं आप सभी को शिक्षा विभाग का दे सकूँ। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।